दोस्तों, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों, सबसे पहले आपको दशहरे के महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। पिछले एक दो साल में दोस्तों हमने क्या कुछ नहीं देखा। पहले ऑक्सीजन, फिर हमारे देश में कोयले की किल्लत हो गई। अभी कुछ महीनों पहले गेहूं और चावल के लाले पड़ गए। लेकिन ये जो किल्लत की समस्या है वो अब सोने तक पहुंच गई है। आमतौर पर हमारे देश में जो त्योहारी सीजन है उसमें और बाद में जो शादियों का मौसम आता है उसमें गोल्ड की भयंकर डिमांड होती है, दबा के सोना खरीदा जाता है। तो उसके पहले जो हमारे देश के बड़े गोल्ड इंपोर्टर हैं, तीन तीन बैंक हैं जो इंपोर्ट करते थे गोल्ड, और उनके भंडारों में भैया टनों में गोल्ड रखा रहता था। लेकिन भैया जी इस बार त्योहारी सीजन के पहले सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया। जिस भंडार में टनों में गोल्ड रखा होता था वहां अब किलो में गोल्ड बचा है। पिछले साल की तुलना में 10% गोल्ड की स्टोरेज की गई है। कुल मिला के गोल्ड इंपोर्ट करने वाले बैंकों ने गोल्ड नहीं खरीदा है। तो भैया त्योहारी सीजन के पहले हमारे देश में गोल्ड की किल्लत हो सकती है। तो भैया जी बड़ा सवाल यह है कि अचानक से गोल्ड की किल्लत कैसे हो गई, हमने विदेशों से क्यों इंपोर्ट नहीं किया? उसकी चर्चा करने के पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे ताज़ा वीडियो आप तक तुरंत पहुंच सकें। तो दोस्तों तीन बड़े गोल्ड इंपोर्टिंग बैंक्स ने गोल्ड को इंपोर्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि भारत में गोल्ड के दाम सस्ते थे, गोल्ड पर उनको प्रीमियम नहीं मिल रहा था। भारत के मुकाबले Turkey और चीन जो है महंगा गोल्ड खरीदने को तैयार बैठे थे। परिणाम स्वरूप आप देखिए Turkey ने 500% अधिक गोल्ड इंपोर्ट किया है, चीन ने 40% गोल्ड अधिक इंपोर्ट किया है। सारा का सारा गोल्ड Turkey और चीन खा गए। परिणाम स्वरूप भारत भूखा बैठा रह गया। आज हमारे पास गोल्ड का जो भंडार है वो कम हो गया है। ये जो गोल्ड का भंडार था ये काम में आता जो डिमांड हमारे देश में बढ़ने वाली है उसको मीट करने में। अब भैया जी अगर भंडार में गोल्ड नहीं होगा तो हमारे देश में तो गोल्ड की कीमतें बढ़ेंगी। अब ये जो घटनाक्रम है उसका किसी को लाभ उठाना हो तो आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, वो जो है गोल्ड के चार्ट पर नजर रखते हैं। उदाहरण के लिए अगर गोल्ड ईटीएफ का चार्ट वो देखते हैं और वहां पर जब भी जो है चार्ट महालक्ष्मी जी का आदेश होता है वो उसका अनुसरण करते हैं। आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स सबकी देखते हैं, सबकी सुनते हैं, लेकिन करते वही हैं जो चार्ट महालक्ष्मी जी का आदेश हो, ताकि ये जो पूरी दुनिया में उथल पुथल हो रही है उसमें उनके लिए मुनाफे का मक्खन हमेशा निकलता रहे। यदि आपको भी सीखनी है चार्ट एनालिसिस की कलाएं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक। दशहरे के महापर्व पर उस लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राम।